आज ना तो सब्जी बनाने को मन कर रहा था और ना ही खाने को, तो बस मुझे आइडिया आया कि क्यों ना लहसुन मिर्च की राजस्थानी बहुत ही बढ़िया सी पारंपरिक चटनी बनाई जाए। तो मैंने एक मिक्सी का जार लिया, इसमें मैंने डाल दी 25 से 30 लहसुन की कलियाँ और इसमें यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, साथ में इसमें जाएगा दो चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कि तीखा कम होता है, इससे कलर अच्छा आएगा और चटनी बहुत ज़्यादा तीखी नहीं बनेगी। अब इसमें डाल देंगे हम नमक, ये मैंने डाला है आधा चम्मच। इसमें हम दो तीन पिंच हींग डाल देंगे और अब हमें इसके अंदर डालना है थोड़ा पानी और बहुत अच्छे से इसे पीस कर तैयार करना है। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो बीच में आप इसमें थोड़ा पानी डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पर चटनी को पीस लिया है और ये देखिए मज़ेदार सी चटनी बनी है, इससे अच्छी खुशबू आ रही है। आप चाहें तो इस चटनी को ऐसे ही खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत टेस्टी लगती है, या फिर इसे सुपर टेस्टी बनाने के लिए एक काम और कर सकते हैं। यहाँ गैस पर रख दें कोई भी पैन या कढ़ाई और इसमें डाल दें आप ऑयल। तो मैंने इसमें थ्री टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल के गर्म होने के बाद आधा चम्मच जीरा डाल दें। यहाँ पर आठ दस लहसुन की कलियों को बारीक कट करके डाला है। सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेंगे। इस तरह जब आप चटनी बनाएंगे तो इसे आप स्टोर करके भी कम से कम दस बारह दिन तक रख सकते हैं। फ्रिज में ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। अब लहसुन को भूनने के बाद जो हमने चटनी पीस कर तैयार किया वो मैंने इसके अंदर डाल दी। बहुत अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये तड़के वाली लहसुन मिर्च की चटनी खाने में भी टेस्टी होती है और लंबे समय तक इसे स्टोर किया जा सकता है। चटनी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मिक्सी के जार में थोड़ी चटनी बची रह गई थी तो उसमें पानी डालकर इसमें डाल दिया है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर के लिए लो फ्लेम पर इसे पकने देना है। देखिए ऑयल इससे सेपरेट होने लगा है, चटनी अच्छे से कुक हो चुकी है। तो इस स्टेज पर आपको इसमें बारीक कट करके डालने हैं टमाटर। तो एक टमाटर को बहुत बारीक कट करके डाला है, साथ में हरा धनिया डाल दिया है। बहुत अच्छी तरीके से हमें इसे मिक्स करना है। लगभग आधा मिनट के करीब हम इसे और पकाएंगे, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाएंगे क्योंकि टमाटर जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर थोड़ी देर के लिए इसे अच्छे से कुक कर लिया और चटनी से फिर से ऑयल सेपरेट होने लगा है। चटनी बनकर तैयार हो गई है। फ्लेम ऑफ करें और इसे सर्व करें। इसे ठंडा कर कर एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके फ्रिज में रखिए। दस पंद्रह दिन तक आराम से इसे खाया जा सकता है। तो भाई मैंने तो आज सब्जी बनाई नहीं है, रोटी के साथ बनाई है ये लहसुन मिर्च की चटनी। मेरे घर में ये चटनी सबको पसंद है, आप भी इसे बनाइए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।